वंडे वर्ल्ड कप 1983 की विजय भारतिय टीम का हिस्सा रहे पूर्व क्रिकेटर कीर्ती आजाद की पत्मी पूनम का निधन हो गया है पूनम लंबे समय से गंभीर बीमारी से जूज रही थी ममता बनर जी ने एक्स पर लिखा कि उन्होंने पूनम को लंबे समय से जानती थी और दुखी है कि पूनम का निधन हो गया भारतिय पूर्व स्पिनर हर भजन सिंग ने सौरव गांगुली महेंद्र सिंग धोनी और रोहित शर्मा के नित्रित्व में भारतिय क्रिकेट में खेला है धोनी और रोहित की लीडर्शिप में अंतर है जहां धोनी खिलाडियों को गल्तियों से सीखने देते हैं और रोहित खिलाडियों के साथ व्यक्तिगत रूप से बातचीत करते हैं महिला T20 विश्व कप 2024 का आयोजन UAE में होगा जिसमें 3 से 20 अक्टूबर तक कुल 23 मैच खेले जाएंगे तूर्णामेंट के लिए दो ग्रूप बनाए गए हैं और हर ग्रूप की शीर्ष दो टीमें 17 और 18 अक्टूबर को सेमी फाइनल मैच खेलेंगी जिसके बाद 20 अक्टूबर को दुबई में फाइनल मुकाबला होगा पाकिस्तान के स्टार बल्लेबाज बाबर आजम की फॉर्म ने प्रशन्सकों को निराश किया है उनकी लगातार खराप प्रदर्शन के कारण उनकी आलोचना हो रही है पिछले 17 पारियों में उनके बल्ले से एक भी अर्धश तक नहीं आया है दिनेश कार्तिक ने आस्ट्रेलिया में होने वाली आगामी बॉर्डर गावसकर ट्रॉफी बीजीटी के लिए अनुभवी बल्लेबाज चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाने की जगा लेने वाले खिलाडियों का जिक्र किया है भारत और आस्ट्रेलिया के बीच 22 नवंबर से शुरू होने वाली टेस्ट सीरीज में इस जोडी की जगा लेना किसी बल्लेबाज के लिए आसान काम नहीं होगा भारतिय क्रिकेट टीम के पूर्व स्टार आलराउंडर युवराज सिंग के पिता योगराज सिंग ने महिंद्र सिंग धोनी के साथ हुए व्यक्तिगत मामलों के कारण अपनी नाराजगी जाहिर की है योग्राज ने दावा किया है कि धोनी के कारण उनके बेटे का क्रिकेट करियर समय से पहले समाप्थ हो गया है BCCI ने इंग्लेंड बनाम श्रीलंका के बीच सीरीज का शेडियूल जारी कर दिया है जिसमें रोहित शर्मा और विराट कोहली भाग लेंगे BCCI ने इंग्लेंड और श्रीलंका के बीच अगस्त में होने वाली पाँच मैचों की सीरीज का शेडियूल जारी किया है इसमें लंदन और ओवल में मैच खेले जाएंगे BCCI ने रोहित शर्मा और विराट कोहली के नेत्रित्व में IPL 2025 का शेडियूल जारी किया बाबर आजम और जय शा की भी टीमे होंगी शामिल भारतिय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने हाल के वर्षों में बल्लेबाजी की शैली में बदलाव किया है उनकी विस्फोटक बल्लेबाजी ने टीम इंडिया को कई मुश्किल मैचों में जीत दिलाई है अगर वहां बांगलादेश के खिलाफ टेस्ट सीरीज में साथ और छक्के लगा देते हैं तो वहां भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले खिलाडी बन जाएंगे